नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ मैं हूं Anjana Om Kashyap. वक्त Halla Bol का है। क्या बजट सत्र के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2024 की लड़ाई का टोन सेट कर दिया है? आज ये सवाल हम इसलिए पूछेंगे क्योंकि न सिर्फ बजट में जिस तरह से प्रावधान मिडिल क्लास के लिए या फिर मुफ्त योज राशन जो दिया जा रहा है एक साल के लिए, इन सब के जरिए लोगों को लुभाने की कोशिश है। छियासठ फीसदी आवंटन बढ़ा दिया गया है पीएम आवास योजना में, क्योंकि घर और घरों की चाबी सौंपने से फायदा मिल सकता है। लोकसभा और राज्यसभा के अपने भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बार-बार कहा कि मैं एक अकेला सब पर भारी, देश का भरोसा मेरे साथ और यही भरोसा मेरा सुरक्षा कवच है जिसको विपक्ष भेद नहीं पा रहा है। क्या यहीं से 2024 का टोन सेट हो गया है? और राहुल गांधी ने उद्योगपति गौतम अडानी पर जो गंभीर प्रश्न किए, क्या उसके जरिए राहुल गांधी या विपक्ष सरकार को घेरने में कामयाब हो पाएंगे? इन तमाम मुद्दों पर आज चर्चा करेंगे। तालियों के साथ आप सभी का अभिनंदन, क्योंकि यहां पर मौजूद युवा करेंगे प्रश्न और जवाब देंगे। डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी, राष्ट्रीय प्रवक्ता और सांसद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। आलोक शर्मा जी का तालियों के साथ स्वागत कीजिए, प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के। मृत्युंजय तिवारी जी प्रवक्ता आरजेडी के। डॉक्टर अजय आलोक पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर हमारे साथ चर्चा में जुड़ेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, सुन लेते हैं क्या कहा जा रहा है।
140 करोड़ देशवासियों के आशीर्वाद, ये मेरा सबसे बड़ा सुरक्षा कवच है। और गालियों के शस्त्र से, झूठ के शस्त्रास्त्रों से इस सुरक्षा कवच को कभी तुम भेद नहीं सकते हो। वो विश्वास का सुरक्षा कवच है और इन शस्त्रों से तुम कभी भेद नहीं सकते हो। देश देख रहा है, देश देख रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है। अरे नारे बोलने के लिए भी, नारे बोलने के लिए भी उनको बदल करना पड़ता है। जो भी ये बोलता है जनते पर से आवाज की जवाब देना। आदरणीय सभापति जी, एक कन्विक्शन के कारण चला हूं, देश के लिए जीता हूं, देश के लिए कुछ करने के लिए निकला हुआ हूं। और इसलिए ये राजनीतिक खेल खेलने वाले लोग, उनके अंदर वो हौसला नहीं है, वो ढूंढ रहे हैं, बचने का रास्ता खोज रहे हैं।
सुधांशु त्रिवेदी जी, पहला सवाल आपसे ही, और सांसद जी सवाल ये है कि 24 के लिए लड़ाई का टोन तो सेट कर रहे हैं, लेकिन विपक्ष को ही पीएम चुनौती दे रहे हैं। विपक्ष सवाल पूछ रहा है, आप विपक्ष को ही चुनौती पर चुनौती दे रहे हैं, क्यों?
देखिए, हमारी जो मोदी सरकार की आर्थिक नीतियां हैं वो कभी चुनाव को ध्यान में रख के नहीं होती। अगर चुनाव को ध्यान में रख के होती तो 2017 में उत्तर प्रदेश के जैसे महत्वपूर्ण चुनाव से पहले नोटबंदी नहीं होती। अगर चुनाव को ध्यान में रख के होती तो 2017 के अंत में होने वाले गुजरात चुनाव से ठीक पहले जीएसटी नहीं आता। इस बजट में आप देखिए 10 लाख करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, इसमें से कोई भी चीज ऐसा नहीं कि 10 महीने में बन के तैयार होने वाली है तो 2024 के लिए। अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए 5 इंस्टीट्यूट्स की बात की गई है, ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी है। अगर हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी के लिए व्यवस्था की गई है, ये लॉन्ग टर्म की स्ट्रेटजी है।
और एक साल के लिए मुफ्त योजना, मुफ्त राशन,
एक साल के पिछले 3 साल से चल रहा है, जब से कोविड का दौर आया है। अब मैं उसी पे आ रहा हूं।
हाँ तो वही।
और इतना ही नहीं, आपने बोला तो 80 लाख महिलाओं के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप, उसकी व्यवस्था की गई है। आयुष्मान भारत में 50 करोड़ लोगों को इलाज की भी व्यवस्था की गई है। किसानों की किसान सम्मान निधि की भी व्यवस्था की गई है। और इतना ही नहीं है, डिफेंस प्रोडक्शन के लिए भी व्यवस्था की गई है। तो चाहे बड़े लेवल पे भारत का विकास करना हो और चाहे जमीन के ऊपर गरीब आदमी को उसके जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं देनी हो, और यह सब कब हो रहा है? जब आईएमएफ ने कहा है कि भारत सरकार का आंकड़ा नहीं, आईएमएफ ने कहा है कि अगले साल भारत की विकास दर 6% होने जा रही है। और इंपॉर्टेंट क्या है, पूरे विश्व की विकास दर कितने होने वाली है? 2.9%, यानी हम दुनिया में दुगनी गति से बढ़ने जा रहे हैं। आज पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं की स्थिति देखिए, हम सिर्फ अगल बगल वालों की बात नहीं कर रहे हैं कि पाकिस्तान और श्रीलंका में क्या हो रहा है, चाइना में क्या हो रहा है, देखिए ब्रिटेन में क्या हो रहा है, यूरोप में क्या हो रहा है, अमेरिका किस स्थिति में है, जापान किस स्थिति में है, पूरी दुनिया में क्या त्राही त्राही मची हुई। उसके बावजूद जिस ढंग से आगे बढ़ता हुआ भारत दिख रहा है इस विपरीत परिस्थितियों में, तो मैं मोदी जी के लिए एक पंक्ति कहना चाहूंगा। ये लोग जो हम पे इल्जाम देते हैं कि हमें इल्जाम मत दीजिए, बहुत अफसोस होता है, बड़ी तरकीब से कश्ती यहां तक लेके आए हैं, बदल देते हैं हम दरिया की लहरें अपनी हिम्मत से, आंधियों में भी अक्सर चिराग हमने जलाए हैं।
आलोक जी, आंधियों में चिराग जलाने वाले को कैसे पीछे कर पाएंगे आप? पीएम कह रहे हैं सुरक्षा कवच है जनता का भरोसा।
देखिए, पीएम का और बीजेपी का एक ही सुरक्षा कवच है और वो है झूठ, झूठ, झूठ और झूठ। और उसके अलावा दूसरा जो सुरक्षा कवच आता है छोटे वाला, वो है जहर की खेती, कि किस तरह से समाज के अंदर जहर की खेती की जाए। रिटर्न्स बहुत अच्छे हैं बीजेपी को। तीसरा सुरक्षा कवच है कि जो नोटबंदी के बाद से पैसा लुटाकर संस्थाओं को खरीदा गया, संस्थाओं को अपनी मुट्ठी में किया गया, वो तीसरा कवच है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी कह दिया जाता है कान में राज्यसभा जाना है, क्या क्या करना है, ये सुरक्षा कवच है। देश का दुर्भाग्य है, 9 साल देश के सत्तासीन प्रधानमंत्री रहने के बाद भी जिन्होंने बड़े बड़े नारे दिए, देश नहीं बिकने दूंगा, और फिर एक आदमी को सब कुछ बेच दिया, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, लेकिन मिलकर खाऊंगा।
उसके बाद मैं अकेला सब पर भारी। अरे देश के प्रधानमंत्री की भाषा है ये, देश के प्रधानमंत्री की भाषा है। उल्टा हाथ मारा तो आठ करोड़ लोगों को पानी दे दिया, सीधा हाथ मारा तो ग्यारह करोड़ को दे दिया। अरे यार, देश के प्रधानमंत्री हैं आप, ये लफाजी कब तक चलेगी? नौ साल हो गए आपको देश के प्रधानमंत्री बने हुए। उसने सरनेम क्यों लगाया, वो सरनेम क्यों बदल दिया? अरे टपरी पे चाय वाले जो चार लोग बैठ के चर्चा करते हैं वो भी इससे अच्छी भाषा में चर्चा करते हैं। टैक्स हेवन से कंपनियां आ रही हैं, जांच नहीं होने दूंगा, मैं अकेला सब पर भारी, देखता हूं कैसे जांच करता है कोई अडानी की। मैं सब पर भारी, इनकम टैक्स वाले मेरी मुट्ठी में, ईडी वाले मेरी मुट्ठी में, मीडिया के एक बहुत बड़ा वर्ग मेरी मुट्ठी में, मैं देखता हूं कैसे कौन जांच करता है। मैंने जीवन खपा दिया, मैंने जीवन खपा दिया अडानी के लिए। अब जांच करेंगे आप? देखता हूं कौन जांच करता है, कौन सवाल पूछता है अडानी से। हम पूछ रहे हैं भाई वो मुद्रा पोर्ट पे लाखों करोड़ का ड्रग्स पकड़ा गया, क्या ये शेल कंपनियों का पैसा वही तो नहीं? पंडित नेहरू बड़े खराब थे। अरे यार, हम पूछ रहे हैं अडानी कितनी बार आपके साथ गए, आपने कौन कौन से देशों के ऊपर दबाव बनाकर किस तरह का दबाव बनाया कि उसको सारे ठेके मिले। देखिए उस समय पर उन्नीस सौ नब्बे में ऐसा हुआ था। अरे भाई गजब है, कैश फॉर वोट हुआ पार्लियामेंट के अंदर। अरे भाई छह सांसद तो ग्यारह में से आपके थे मोदी साहब। जब कहा गया कि इन सांसदों को सस्पेंड कर दें तो बीजेपी वॉकआउट कर गई। लेकिन झूठ का जो आवरण है वो बहुत बड़ा आवरण है। सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, चार गुना देश के ऊपर कर्जा बढ़ा दिया, साढ़े छह करोड़ लोग बीपीएल से नीचे चले गए, युवाओं के ऊपर आप बड़े बड़े भाषण दे रहे थे, देहरादून में आपकी सरकार लाठीचार्ज कर रही थी, जो लोग पेपर लीक का विरोध कर रहे थे। मोदी साहब आप देश के प्रधानमंत्री, मुद्दों पर बात कीजिए। कब तक आप मुद्दों को भटकाएंगे? आप एक बार भी, हम तो सोचते थे आप चीन से डरते हैं, आप तो अडानी से भी डरते हैं। ऐसा क्या तोते की जान, मतलब महाराजा की राजा की जान जो है तोते में अटकी पड़ी है। वो खराब, ये खराब, वो खराब, अडानी बहुत अच्छा है। गजब है भाई।
पिछली बार अजय आलोक जी राफेल का मुद्दा उठाया था। अच्छा, छोटा सा जवाब दीजिए, फिर मैं अन्य दोनों से टिप्पणी लेकर फिर अब बहस करते रहेंगे।
देखिए, अभी आप लोगों ने अनेक प्रकार की शैली में डिबेट देखी होगी, पर ये बैले की शैली में आपने पहली बार देखी होगी, नृत्य नाटिका की शैली में होती हुई डिबेट आपने पहली बार देखी होगी।
मोदी जी से सीखी है मैंने, मोदी जी से सीखी मैंने कल।
और सिर्फ एक ही बात कहता हूं, झूठ की बात ये कहते हैं, आप सुनिए, सेबी झूठ, एलआईसी झूठ, एसबीआई झूठ, भारत के सारे रेगुलेटर झूठे, ठीक है।
मैं देता हूं उत्तर।
इनके हिसाब से सुप्रीम कोर्ट झूठा, इनके हिसाब से मीडिया का एक सेक्शन झूठा, इनके हिसाब से कौन कौन झूठा? भारत की सरकार झूठी, भारत का विदेश मंत्रालय झूठा, भारत का प्रधानमंत्री झूठा, इतना ही नहीं भारत की आर्मी झूठी, भारत की एयरफोर्स झूठी और भारत का आर्मी का चीफ सड़क छाप गुंडा। सच्चा कौन? आतंकवादी सच्चा, अपराधी सच्चा, उसके अंदर दिखता है एक मासूम बच्चा। ये इनकी हकीकत है और इसके कारण से ही, इसी के कारण से इनकी यह स्थिति है।
मैं छोटा सा छोटा सा उत्तर देता हूं,
अब मैं कहना चाहता हूं मेरे भाई, कहीं तो एक सच्चाई दिखाओ, कहां पे लुप्त हो गई तुम्हारे यहां की सच्चाई? सच्चाई एक जगह दिखती है, जो विदेश में छप जाए वो सब सच्चा, जो विदेश में छप जाए वो सब सच्चा। पिछले आठ साल से इसीलिए आप खा रहे हैं लगातार गच्चा।
मैं उत्तर देता हूं, बहुत छोटा सा उत्तर, बहुत छोटा सा उत्तर।
एक सेकंड, सिर्फ दो लाख।
देखिए, देश के प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से लेकर संसद तक तमाम झूठ बोले और वो देश के सामने है। हम ये नहीं कह रहे कि आप क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे हैं, हम ये कह रहे हैं आप देश के प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री बोल रहे हैं, आप अपनी कम से कम गरिमा का ख्याल रखिए।
हम्म
नोटबंदी पे अभी अभी कहा गया कि 2016 के अंदर नोटबंदी हुई और 17 में चुनाव था। नोटबंदी के रिजल्ट कब आए, कितना पैसा जमा हुआ बैंकों के अंदर? नवंबर 2017 में आया। आरबीआई एक साल तक उन आंकड़ों के ऊपर जमकर बैठी रही, जब तक गुजरात और उत्तर प्रदेश का दोनों राज्यों का चुनाव नहीं हो गया, आरबीआई ने आंकड़े इश्यू नहीं किए।
हम्म
उसके बाद बताया अट्ठानवे परसेंट ये, पिचानवे परसेंट ये, चौरानवे परसेंट ये।
सात साल हो गए, छह साल
इसके बाद आज तक आरबीआई ने नहीं बताया कितना टोटल पैसा जमा हुआ।
ठीक है। 2019 में राफेल का मुद्दा चौकीदार को घेरा था, क्या अडानी इस बार उसी तरीके से विपक्ष उठा रहा है और इस टोन को जो पीएम सेट करने की कोशिश कर रहे हैं उस पर भारी पड़ेगा? मिस्टर आलोक।
देखिए, पीएम ने तो टोन सेट कर दिया, आपको टाइमिंग देखनी पड़ेगी। और मैं फिर कह रहा हूं कि विपक्ष का ये नेगेटिव नैरेटिव जो है कि टारगेट मोदी, मोदी को गाली दीजिए, प्रधानमंत्री झूठे, चाय वाले, सड़क छाप भाषण, आप इस तरह से बोल रहे हैं देश के प्रधानमंत्री के बारे में, तो इससे आपके वोट बढ़ नहीं रहे, इससे वोट आपके घटेंगे।
हम्म
खैर एनीवे वो कांग्रेस का प्रेरोगेटिव है, लेकिन टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। हर पार्लियामेंट सेशन के पहले एक मुद्दा आता है। ये 2018 से ट्रेंड शुरू हुआ है। पहले आया पेगासस, फिर आया राफेल, चौकीदार चोर, फिर आ गया ग्लोबल टाइम्स, और हमेशा सब विदेश से इंपोर्ट होके आते हैं, चाहे वो ग्लोबल टाइम्स हो चाहे कुछ हो। फिर हिंडनबर्ग आ गया, अडानी आ गए, राम सेतु सिर्फ यहां से उठा लिया गया था, रामचरितमानस वाला। तो ये कॉम्पैरेटिव नैरेटिव जो आप सेट करना चाह रहे हैं, इससे देश को कोई फायदा नहीं होने जा रहा है और ना ही विपक्ष को फायदा होने जा रहा है। अब प्रधानमंत्री जानते हैं, प्रधानमंत्री तो जाल फेंकते हैं ना, ये लोग फंस जाते हैं उसमें। नैरेटिव क्या है आपका? आपका नैरेटिव क्या है? मोदी को गाली देना, क्योंकि मोदी जब बोलते हैं तो वो तो देश में बोलते हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, उसका जवाब आप दीजिए ना। सवा तीन करोड़ मकान बना दिए, उसका क्या जवाब आपके पास? आप बोलते हैं अडानी को आपने इतना आगे बढ़ा दिया। आप इस देश के औद्योगिक क्लाइमेट को खराब करने पे क्यों तुले हुए हैं? क्या हमारे देश के रेगुलेटर चालीस साल से बेवकूफ हैं?
अडानी की लिस्टिंग आज हुई है, पहली कंपनी लिस्टिंग हो गई थी 1996 में। अडानी को आपने पोर्ट नहीं दिया, महाविकास अघाड़ी ने गिद्धा पोर्ट दिया कि नहीं? केरल वाले सीपीएम वाले बोल रहे हैं, उन्होंने केरला में पोर्ट दिया कि नहीं? क्यों दिया भाई? अशोक गहलोत क्यों बुलाते हैं अडानी को? भूपेश सिंह बघेल क्यों रेड कार्पेट welcome देते हैं? आपको अडानी ऐसे अच्छे लगते हैं, लेकिन अडानी के माध्यम से अगर आप प्रधानमंत्री को टारगेट कर रहे हैं तो ये नेगेटिव नैरेटिव है, इसका ये नहीं होना चाहिए।
ठीक है मृत्युंजय जी, आपके पास आते हुए ये, ये कह रहे साजिश रची जाती है हर सेशन के पहले, बजट सत्र अभी चल रहा है, पार्लियामेंट सेशन के पहले एक विदेशी रिपोर्ट आती है और उस पर विपक्ष एजेंडा ड्राइव करता है।
देखिए अंजना, देखिए अंज-, अंजना जी, सवाल अडानी का नहीं है, सवाल है सत्ता में बैठे हुए लोगों के नादानी का। जिस तरह से आदरणीय प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं एक अकेला सब पर भारी, ये देश की जनता कभी इस तरह के सत्ता के अहंकारी को बर्दाश्त नहीं कर सकती है। और ये उनका अहंकार बता रहा है कि उन्होंने 9 वर्षों में ही जिस तरह से सपने बेच करके नौजवानों के साथ उन्होंने हर वर्ष 2 करोड़ नौकरी देने का वादा किया था। नौजवान पूछ रहा 18 करोड़ 9 वर्षों में हमारे रोजगार का क्या हुआ, तो ये कह रहे हैं एक अकेला सब पर भारी। किसान पूछ रहा है अपना सवाल, तो ये कह रहे हैं एक अकेला सब पर भारी। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, ये देश की आन बान शान, आप 140 करोड़ हिंदुस्तानियों के प्रधानमंत्री हैं। जनता के सवालों का जवाब विपक्ष सदन में पूछेगा, उसका जवाब देना आपकी जिम्मेवारी, जवाबदेही बनती है। आप अकेला सब पर भारी नहीं पड़ सकते, ये लोकतंत्र है। 140 करोड़ जनता का कवच, जिस सुरक्षा की बात आप कर रहे हैं, जब वो कवच ही असुरक्षित है, 140 करोड़ जनता ही आज नौजवान, किसान, गरीब, मजदूर असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, तो फिर आदरणीय प्रधानमंत्री जी आप ये सुरक्षा लेकर क्या करेंगे?
हम्म, सुधांशु जी जवाब दीजिए।
जो व्यक्तिगत अहंकार वाली बात करते हैं, ये बताइए, ये अपने मुंह से किसने बोला था जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक रहेगा बिहार में लालू?
हम्म,
और इतना ही नहीं, चलिए यहां तक तो फिर भी चलता है। हमें याद है हम लोग उस समय यूनिवर्सिटी में पढ़ने आ गए थे, जब वो मुख्यमंत्री बने तो कहते थे अब आ गया ललुआ, ललुआ बहुत दिन तक फलाना खा लिया, उसी वर्ग का नाम लेकर कहते थे, उन्हें खा लिया हलवा, अब आ गया हलवा, वो फलाना खाएगा बलुआ।
सवालों के जवाब को भटकाइए नहीं।
ये सब बात नहीं, नहीं आपने अहंकार की बात कही, आपने यही अहंकार की बात कही थी।
सवाल नहीं, अहंकार की बात इसलिए हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद जी ने कभी सीना ठोक कर ये नहीं कहा था कि एक अकेला सब पर भारी।
आज सुनिए,
हमने
समोसे में आलू क्या था?
आप सुनिए,
समोसे में आलू, समोसे में आलू तो आप लोग जानते हैं अंजना जी कि सब लोगों को पता है कि लालू
सुनिए,
चलिए उनको बात पूरी
प्रसाद
सुनिए, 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 अब मैं सबसे कह रहा हूं सुनिए, आप लोग जाइएगा और जरा नेट पे लालू यादव जी की पार्लियामेंट की स्पीच सर्च करिएगा, उसमें आपको स्पीच मिलेगी जिसमें उन्होंने कहा कि अरे मैं वो क्या हूं
कर लेने दीजिए। आपने आपने हमला किया, उनको भी बोलो।
तब तो हो गया ना कि आदरणीय लालू प्रसाद जी का भाषण ही कॉपी आदरणीय प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, यही बोल दीजिए भाई।
आपको पता नहीं। अरे नहीं भाई, ये कहां बोला सर, आगे क्या बोलना है बोलिए तो।
आगे क्या बोलिए, आप तो यही बात कर रहे हैं कि
अरे सेंटेंस तो सुनिए।
सुन लीजिए, सुन लो,
जो जो लालू जी बोले थे अब मोदी जी बोल रहे हैं।
अरे भाई सेंटेंस तो सुनिए।
ठीक।
देखिए लालू यादव जी का जन्म 1948 का, वो बोले अरे मैं तो वो हूं कि जब आने वाला था अंग्रेज को पता चल गया लालू आने वाला, एक साल पहले छोड़ के भाग गया। आप बात करते हैं। अब सुनिए, अब इनके, इनकी पार्टी का बताते हैं। अहंकार की पराकाष्ठा, India is Indira and Indira is India. ये किसने बोला? कांग्रेस के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष देवकांत बरुआ ने, और आज तक किसी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने इस बात का के लिए माफी नहीं मांगी है कि इंडिया इंदिरा नहीं थी, इसलिए आज तक ये कांग्रेस पार्टी का आधिकारिक वक्तव्य है और ये उसके समकक्ष है जैसे हिटलर की नाजी कंपनी पार्टी के रुडोल्फ हेस ने 1934 के कन्वेंशन में नारा लगवाया था, Hitler is Germany, Führer is Germany and Germany is Führer, वो इनके समकक्ष था। और आज हमारे प्रधानमंत्री जी तो हर जगह क्या नारा लगाते हैं? वंदे मातरम, भारत माता की जय।
आलोक जी, उसके बाद आप,
देखिए अब डिबेट में गंभीरता लाते हैं। हमने सवाल पूछे, हाँ हाँ बिल्कुल, जो मोदी जी कर रहे थे वो मैंने करके दिखाया, देश की जनता ने देखा।
हाँ, ये बहुत आवश्यक थी।
हमने सवाल पूछा क्या क्या शेल कंपनियाँ बनी दर्जनों, क्या उनमें दो नंबर का पैसा गया, क्या वो पैसा वापस घूम कर आया? लालू जी ने अमोद समोसे की बात की। अरे भाई हम पूछ रहे हैं कि भाई आप ये बताइए कि जो कंपनियाँ बनी उनके मालिक कौन है, वो कंपनियाँ कहाँ टैक्स हेवन में बनी कि नहीं बनी? क्या अगोस्टा वेस्टलैंड का जो मुख्य आरोपी था जिसके ऊपर आपने चुनाव लड़ा, क्या उसका और गौतम अडानी के भाई का एड्रेस सेम है कि नहीं? जाँच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? एक व्यक्ति की पचास हजार करोड़ से लेकर इक्कीस लाख करोड़ नेटवर्थ हो गई, उसने कितना टैक्स हिंदुस्तान को दिया? एक अकेला सब पर भारी। अरे ये कोई उत्तर है क्या भाई? हम पूछ रहे जाँच कराई, जाँच नहीं होने दूँगा। ईडी मेरे मुट्ठी में, सीबीआई मेरी मुट्ठी में, सब कुछ मेरी मुट्ठी में। बीजेपी के प्रवक्ता कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट जाओ।
आप लोग रुक जाइए, रुक जाइए।
अब इन्होंने एक नया दायरा दे दिया। अभी तक हम बात कर रहे थे कि भाई संसद में चर्चा होनी चाहिए।
अच्छा, अगस्ता वेस्टलैंड की होनी चाहिए कि नहीं जाँच?
एक मिनट, एक मिनट, हाँ होनी चाहिए ना, किसने मना किया? नौ साल हो गए।
आप तो का तो स्टैंड है कि उसमें कुछ गड़बड़ हुआ ही नहीं।
हम केवल ये पूछना चाहते हैं, एक ही व्यक्ति को कोयला भी जाएगा, गैस भी जाएगा, पानी भी, बिजली भी, पोर्ट भी जाएँगे, एयरपोर्ट भी जाएँगे, सड़क भी जाएँगे, लेकिन जाँच नहीं होगी।
हम्म,
अरे भाई ऐसा क्या है अडानी में कि पूरी बीजेपी, पूरा मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री महोदय सब बचाने पे लगे हुए
ठीक है, जल्दी पूछे,
नमस्ते सर, आलोक सर आपसे सवाल है। राजस्थान में बजट पेश हुआ, उसमें अशोक गहलोत ने पुराने बजट के तीन पैराग्राफ पढ़ दिए, क्या इस सीरियसनेस के साथ वो 2024 लड़ेंगे आप?
हैं। मैं मानता हूँ गलत हुआ, नहीं होना चाहिए। मुख्यमंत्री हैं, आपको पता होना चाहिए।
अगला
सर जैसे आप कह रहे हैं कि अदानी पे जाँच होनी चाहिए, होनी चाहिए, पर मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑपोजिशन से है कि अगर मोदी नहीं तो कौन?
साइड हो जाइए।
2024 में कोई ऐसा है जो कि मोदी के अगेंस्ट सिंगल प्रेजेंस लेके लड़ सके? बताएँ।
मोदी के अगेंस्ट अंजना जी है ना,
नहीं, मोदी नहीं तो पहचान कौन?
अंजना जी बेहतर होंगी, कम से कम झूठ तो नहीं बोलती हैं। देश का प्रधानमंत्री अगर सारा दिन झूठ बोलता है, झूठ बोलकर देश को गुमराह करता है, चुनाव से पहले भी और चुनाव के बाद भी, तो मैं समझता हूं मोदी जी से बेहतर बहुत लोग हैं इस देश के अंदर, 140 करोड़ लोग हैं।
अब उसके सवाल का जवाब दीजिए। नहीं, वो वो पूछ रही है विपक्ष का कौन सा नेता है जो उनको चुनौती देगा?
मैं कहता हूं विपक्ष में सैकड़ों लोग ऐसे हैं जो मोदी जी से बेहतर प्रधानमंत्री रहेंगे।
कौन? राहुल जी का नाम क्यों नहीं लेते आप?
मैं वापस आता हूं, मैं वापस आता हूं, मैं मैं मैं
राहुल जी का नाम क्यों लेने में हिचकिचा रहे हैं?
ये गंभीर डिबेट हो रही है, विडंबना है, गंभीरता है ये।
मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वो स्वाभाविक है, माननीय राहुल गांधी जी हैं।
एक सेकंड प्लीज। हाँ हाँ, तो आप नाम लेते सीधा, जैसे उसने पूछा था राहुल गांधी बोलते, इतना घूम फिर के आए सर।
लेकिन देखिए देखिए मैं फिर कह रहा हूं, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सांसद अपने नेता को चुनते हैं। हम बार बार कह रहे हैं, बीजेपी से बड़े मोदी, मोदी देश से बड़े, मोदी सबसे बड़े, और सबसे बड़े अडानी।
सबसे पहले तो हिचकिचाहट हटानी पड़ेगी। अपने नेता से ज्यादा क्षमता आप मुझमें देखते हैं, ये तो चिंता की बात होनी चाहिए कांग्रेस के लिए।
हिचकिचाहट नहीं है लोग। तो, मैं कहता हूं, इन्होंने कहा देश में कौन, मैंने कहा देश में सब है।
ठीक है, अगला सवाल।
इन्होंने देश का सवाल पूछा।
हाँ
तो मेरा सवाल आलोक जी से है, जो आप अडानी अडानी कर रहे हैं, आपका एजेंडा क्या है? आप क्या इस इशू में मोदी जी को घेर के वोट खरीदना चाह रहे हैं कि, कि आप सच में जांच चाहते हैं? और अडानी को कॉन्ट्रैक्ट आपकी सरकार में भी मिला था, तो अगर वो इलीगल नहीं था तो ये इलीगल कैसे हो गया?
ठीक, ठीक है,
तब जांच नहीं हुई तो अब कैसे?
आ, जब बात आती है, मेरा सवाल बीजेपी से है कि जब बात आती है बेरोजगारी की और गरीबी की बात आती है, तब बीजेपी ये बोलती है कि क्योंकि कोरोना था इसकी वजह से नहीं बढ़ पाया, इसकी वजह से लोगों को रोजगार नहीं मिल पाया।
जल्दी पूछिए। हाँ हाँ
तो फिर जो आप राम मंदिर बनवा रहे हैं, शिव मंदिर बनवा रहे हैं, उसके पैसे कहाँ से आ रहे हैं? तो आप धर्म की राजनीति करना चाह रहे हैं?
ठीक, ठीक है, एक जवाब रुक जाइए सर, एक सेकेंड।
राम जन्मभूमि न्यास से।
हाँ ठीक है, दोनों का जवाब दे दीजिए आप।
मैं छोटा सा उत्तर, पहले एक सवाल था, मैं पहला उत्तर दे देता हूं।
हाँ, आप जवाब दे दूं पहले,
हम्म, बोलिए बोलिए।
हम हम ना किसी बिजनेसमैन के खिलाफ हैं, ना अडानी के खिलाफ हैं।
आप बोल लीजिए पहले।
गलत तरीके से, एक मिनट मैम, एक मिनट, आप,
नहीं, नहीं, पर एक सवाल मुझे पूछ लेने दीजिए, उसी में बताइए। ये ये सवाल ये बच्चे हर कांग्रेस वाले से पूछ रहे हैं, इसका जवाब आप, आप ही दे सकते हैं।
मैं मैं उत्तर दे रहा
आपने कहा ना मॉरिशस की शेल कंपनीज के जरिए पैसा का और अपने शेयर्स को इन्फ्लेट किया, यही आरोप है।
हूं।
जब आप जानते हैं कि अडानी ने ये सब गलत तरीके से किया, तो उसी अडानी के इन्वेस्टमेंट को आप राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कैंसिल क्यों नहीं करते सर? अगर अनैतिक प्रक्रिया से कोई भी बिजनेसमैन काम कर रहा है तो गहलोत जी क्यों उनके साथ गलबहियां कर रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है किसी भी बिजनेसमैन को अधिकार है वो अपना बिजनेस करे, लेकिन सरकार जब पार्टी बनकर मोदी जी जैसे लोग ठेके दिलवाते घूमेंगे, हमें इस पर आपत्ति है।
ठीक है,
हमें इस पर आपत्ति है कि जब एसबीआई की बात की जाती है, जांच कर रही है, और एसबीआई कहती है कि वो क्या इन्वेस्टमेंट करेगा उसको हम आने वाले वर्षों में देखेंगे। हमें आपत्ति इस पर है कि देखिए, कैंसिल नहीं कर सकते, कैंसिल नहीं कर सकते, नहीं कर सकते।
मतलब आप कैंसिल नहीं करेंगे इन्वेस्टमेंट? करिए ना सर, खत्म कीजिए। नहीं कर सकते। सुधांशु जी वो कह रहे हैं राम मंदिर के लिए पैसा कहां से आ रहा है?
एक मिनट, एक मिनट मैम, एक मिनट, हम तो एक मिनट, अंजना जी, अंजना जी, सवाल का दूसरा भाग था कि जांच तब क्यों नहीं हुई।
अगर लोगों के लिए, नौकरियों के लिए पैसा।
हम तो कह रहे हैं कांग्रेस के कार्यकाल की भी जांच करा लीजिए ना, दूध का दूध और पानी का पानी होने दीजिए।
ठीक है, ठीक है सुधांशु जी।
हाँ, आ, मैं ये बात बताना चाहता हूं, राम मंदिर के लिए 35 साल से पैसा इकट्ठा हो रहा है। श्री राम जन्मभूमि न्यास से जब 9 नवंबर 1989 को शिलान्यास हुआ था, उसके साथ ही पैसा इकट्ठा होना शुरू हो गया था। दूसरी बात, अब हम कोविड से निकल के बाहर आ रहे हैं।
इसीलिए हमने आपको बताया कि अब सिक्स परसेंट ग्रोथ रेट, हम दुनिया में इस समय बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में इकलौते देश हैं जहां ग्रोथ रेट ऊपर है और इन्फ्लेशन रेट नीचे है। अन्यथा जी सेवन है, जी ट्वेंटी कोई कंट्री बता दें जहां पर की ग्रोथ रेट इन्फ्लेशन रेट से ऊपर हो। एक बात इनका जवाब दे दूं, इन्होंने कहा अडानी को सब दे दिया, कोयला उनको दे दो, बिजली उनको दे दो, पोर्ट उनको दे दो। बिजली किसने दी? राजस्थान ने। कोयला किसने दिया? छत्तीसगढ़ ने। पोर्ट किसने दिया? अभी ये महाराष्ट्र विकास अघाड़ी बताई चुके हैं, और केरल ने। भाई ये सब तो जो तुम नाम ले रहे थे वो अपने लिए ले रहे थे कि हमारे लिए ले रहे थे, ये तो बता दें। दूसरी बात, इन्होंने कहा, इन्होंने कहा एक मिनट, इन्होंने कहा शेल कंपनी की बात, तो मैं
क्या कोयला राज्य सरकार अकेली दे सकती है?
जल्दी से।
पूछना चाहता हूं कि भाई शेल कंपनी का आधार क्या है? अगर भारत के रेगुलेटर को नजर नहीं आ रही है तो आपको जिस आधार पे, जिस हिंडनबर्ग के आधार पे कह रहे हैं वो तो अपने ही देश में आरोपित हो चुका है। और इसलिए मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हकीकत क्या है कि इनके सामने स्थिति यह है कि ये एक कहावत होती है, वो, वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा तो फिर उसका अर्थ बता देता हूं। देह ने जे खायो जेबरी को सांप रे, मतलब एक रस्सी है वो सांप नजर आने लगे किसी को, तो ये उसका मानसिक भ्रम है। अब वो कहे सबसे सबसे समझ जाओ समझ जाओ, सांप काटने वाला सांप काटने वाला है। अब कोई मानने को तैयार नहीं हो, कह रहा भाई तुम किसी प्रकार से मति भ्रम में पड़े हुए हो, मगर ये उस सांप रस्सी को सांप मानकर खुद तो बैठे ही हैं और कह रहे हैं पूरा देश मान ले। पूरा देश की आंखें बहुत साफ खुली हुई हैं, उसे नजर आ रहा है कि क्या खतरा है और किधर से खतरा है। खतरा इधर से है कि उधर पार
हमारा सवाल
छोटे छोटे सवाल पूछिए और सबके सवाल
से है।
हमारा
फिर
अंजना जी छोटी
सवाल
एक ही बार जवाब।
सी छोटी अंजना जी एक छोटी सी बात कह रहा हूं।
मृत्युंजय जी से है। बीजेपी तो बजट के जरिए चौबीस में जाएगी, लेकिन जो बिहार में आपकी सरकार है, जहरीली शराबे से मौत होती है, ग्रेजुएशन की डिग्री तीन साल की जगह छः साल पे मिलती है, और जो एसएससी के छात्रों को पटना में पिटाई होता है, मुख्यमंत्री जी को पता तक नहीं होता, क्या इसी के जरिए चौबीस में आप आएंगे?
नहीं, देखिए, बिहार में जब सत्ता में हम लोग आए हैं इसके बाद से सबको पता है कि बिहार में नौकरियां दी जा रही हैं नौजवानों को।
हम्म।
और नियुक्ति जहरीली शराब, जहरीली शराब
जहरीली शराब पूछा उसने, सुना नहीं आपने? तीन साल का डिग्री छह साल में डिग्री मिल रही है, ये पूछा उसने।
नहीं, वो भी वो वो भी बीजेपी के समय था। इस छह महीने में जब हम तो सत्ता में महागठबंधन में आए हैं, इसके बाद से तीन साल की डिग्री तीन साल में जहरीली शराब पीने से कुछ घटना हुई है, मौतें हुई हैं, उसको भी जो भी शराब
जहरीली शराब, जहरीली शराब, जहरीली शराब, कितनी मौतें हुई? हाँ,
कहाँ हुई है?
माफिया शराब तस्कर है उसको सलाखों के पीछे भेजा गया है। कानून अपना काम कर रहा है, लेकिन शराबबंदी नशा मुक्ति के लिए बिहार ने जो राह दिखाई है वो तो अनुकरणीय है।
जैसा उन्होंने कहा कि बीजेपी नफरत की और जहर की राजनीति कर रही है, तो क्या ये नफरत की राजनीति नहीं है कि अन्य विपक्षी दल और कांग्रेस सत्ता की होड़ में देश के प्रधानमंत्री के बारे में गलत बात कर रहे हैं, रेदर देन कि वो देश के डेवलपमेंट के लिए कुछ करें या अपनी पार्टी पे ध्यान दे, देश पे ध्यान दे।
आलोक जी से, हाँ
और दूसरा कि सर आपने कहा कि सर जनता अब मोदी जी को एज अ प्रधानमंत्री नहीं देखना चाहती है, तो अभी जैसे आपने देखा कि 54% जनता अभी भी चाहती है कि मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने। क्यों? क्योंकि देश की जनता को मोदी जी में कैलिबर दिखता है।
जल्दी। हम्म। और यही आलोक जी, उन्होंने पीएम ने भी कहा कि जितना कीचड़ उछालोगे उतना ही कमल खिलेगा।
देखिए मुझे लग
छोटा सा जवाब दीजिएगा, मैं सबके सवाल लेकर अब प्लीज अब रुक जाइए आप लोग। हाँ।
देखिए, कीचड़ और कमल और वो कहानियां सुनते सुनते बहुत दिन हो गए। हम तो सीधा पूछ रहे हैं, जांच क्यों नहीं करा रहे? पूरी भाजपा, भाजपा के प्रवक्ता एक कंपनी को कटघरे में खड़ा करके अपनी जांच से क्यों भाग रहे हैं? सीधा सवाल ये।
ठीक, अग, अगला सवाल।
मेरा बीजेपी सांसद सुधांशु त्रिवेदी जी सवाल है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 फरवरी 2016 को कहा था कि 2022 तक हम देश के किसानों की आय दुगनी करेंगे, लेकिन मेरा सवाल यह है कि वर्तमान में आय कितनी है किसानों की, हमें बताएं।
देखिए, किसानों की स्थिति में जो बदलाव आया है, यदि दो वर्ष का कोरोना नहीं आया होता तो अगर आप देखें तो पूरे तरीके से, सिर्फ एक चीज नहीं, हर गांव में बिजली पहुंची है और अब चार घंटे की बिजली नहीं है, औसतन बाईस घंटे की बिजली है। हर गांव में सड़क है, हर गांव में फाइव जी नेटवर्क से भी जुड़ रहा है। तो ये सारी चीजें मिलकर इस चीज का निर्माण कर रही हैं। और अब इस बार के बजट में जानते हैं जो कोऑपरेटिव एक्ट में संशोधन किया गया है, वो ये संशोधन किया गया है कि अब गांव की ग्राम पंचायत चाहेगी तो वहीं पे अनाज का स्टोरेज करके यदि उसका किसी प्रकार का यूज करना चाहे, यानी वो सेल भी करना चाहे तो वो कर सकती है। इससे उनको वहीं पर आर्थिक सशक्तिकरण मिलेगा। इस तरह से कुल मिलाकर गांव का विकास किया जा रहा है।
जल्दी से छोटे छोटे सवाल पूछे। हाँ, एक सेकंड,
इतना इतना विकास किया है कि बत्तीस रुपए पर कैपिटा किसान की आमदनी थी 2014 में, वो घटकर 27 हो गई है। उसकी जेब से पंद्रह हजार रुपए निकाल लिए और दो हजार रुपए उसकी जेब में डाल दिए।
ये कहां है? ये कहां है? भारत की पर कैपिटा इनकम बढ़ी है, एक लाख से एक लाख सत्तानवे हजार रुपए हुई है।
भारत की पर कैपिटा में किसान की पर कैपिटा इनकम नीति आयोग की रिपोर्ट बता रहा हूं मैं, बत्तीस से घटकर सत्ताईस पर आ गया।
मान्यवर, नीति आयोग फाइनेंस मिनिस्टर ने फ्लोर ऑफ the हाउस पे बोला है, लाइए आप, आप स्थगन प्रस्ताव लाइए, लाइए, लाइए ना, प्रिविलेज मोशन लाइए।
हां या ना? अरे भाई मैं मैं फिर कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं, किसान की आमदनी घटी है, किसान की आमदनी घटी है।
नहीं ला पाएंगे, यहां बैठ खड़े होकर बोल पाएंगे।
मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और अपना इकोनॉमिक सर्वे पढ़ लीजिए आप।
ठीक है, अगला सवाल।
सर मैं ये पूछना चाहती हूँ कि राहुल गांधी को युवा नेता कहते हैं, पर एक युवा की परेशानी एक युवा ही जान सकता है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि राहुल गांधी युवा नेता बन सकते हैं?
आ, मेरा सवाल सुधांशु सर से है कि सर आ, आ, प्रधानमंत्री कहते हैं कि रेवड़ी कल्चर पे, लेकिन उन आपकी सरकार बार बार गरीब कल्याण योजना को क्यों बढ़ा रही है, इसके पीछे की क्या मंशा है?
ठीक है, मुफ्त राशन योजना, जल्दी।
मेरा सवाल कांग्रेस के प्रवक्ता से, से है कि अगर मोदी जी झूठे हैं, अडानी जी झूठे हैं, एलआईसी झूठी है, तो क्या आपकी सरकार सच्ची है? और अगर सच्ची है तो इस देश में अभी आपकी सरकार क्यों नहीं है?
हाँ,
और राजद जी के, राजद के प्रवक्ता से मैं ये जानना चाहता हूं कि बिहार में पुरानी पेंशन योजना को लेकर जो नियोजित शिक्षक है वो लगातार मांग कर रहे हैं और पांच राज्यों में पुरानी पेंशन योजना बहाल हो चुकी है। तेजस्वी ने चुनावी जनसभा के जरिए 2020 में कहा था कि नियोजित शिक्षक को हम पुरानी पेंशन लागू करवाएंगे। अब क्यों अब तक पुरानी पेंशन योजना लागू क्यों नहीं हो पाई?
क्या, क्यों नहीं? हाँ ठीक, ठीक है, छोटा छोटा सवाल प्लीज।
भारत में भी चुनाव होती है तभी हमेशा देखिए विपक्ष पार्टियों के ऊपर सीबीआई और ईडी की जांच क्यों पड़ती है, उससे पहले क्यों नहीं? अगर गलत है तो उससे पहले भी तो गलत हो सकते हैं वो।
चुनाव नहीं, संसद का सत्र कहा था।
ईडी के, ईडी पर पीएम ने भी कहा था कि ईडी ने सबको एकजुट कर दिया, मैं इस पर आऊंगी जल्दी।
मैम, मेरा सवाल राजेश जी के प्रवक्ता से है।
वो कह रहे हैं कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था अच्छी हो गई है, तो बिहार की सबसे प्रतिष्ठित सेवा बिहार लोक सेवा आयोग की पेपर कई बार लीक हुए, उसके पेपर कई बार दोबारा उसका एग्जाम रिकंडक्ट करवाया गया, उसके बाद भी उसकी जब रिजल्ट आते हैं तो फिर मा-, उसके मार्क्स कम करके फिर बढ़ा के और फिर से कुछ बच्चों के बाद में रिजल्ट दिया जाता है।
ठीक है, अब आप लोग बैठ जाइए, मैं एक एक करके बुलाऊंगी। चलिए एक एक करके ईडी पर आते हैं। पहले पीएम ने कहा ईडी ने सबको एकजुट कर दिया, लेकिन क्या सरकार भी ईडी और एजेंसीज को विपक्ष के खिलाफ हथियार बनाकर इस्तेमाल कर?
हाँ, दोनों देखिए, अब मैं बात बताना चाहता हूं, जो ये एजेंसीज की बात कर रहे हैं, जब हमारी सरकार नहीं थी तब भी एजेंसीज के घेरे में कौन था? यही नेता थे ना। चाहे टू जी का मामला हो, सीडब्ल्यूजी का मामला हो, चाहे वो जिसका अगस्ता वेस्टलैंड इनको इन्होंने बता दिया, वो सारी चीजों घेरे में ये था। अब ईडी ने क्यों एक कर दिया?
हम्म।
देखिए, एक कहावत होती है कि सबसे तगड़ी मित्रता जानते हैं किसमें होती है? व्यसन की मित्रता। जो अगर आप किसी बुराई से जुड़े हुए हों तो उनमें मित्रता बहुत तगड़ी होती है। मतलब मैं किसी को व्यक्तिगत रूप से आक्षेपित नहीं कर रहा हूं, मगर एक कहावत होती है, सबसे ईमानदारी से चोरी के माल का बंटवारा होता है। तो इस कारण से स्थिति यह है कि जो एक प्रकार के लोग होते हैं वो परिस्थिति भय देखकर एक प्रकार से आकर साथ हो जाते हैं, इसलिए शायद हुआ। अन्यथा अगर ईमानदारी की बात है तो उन्हें किसी प्रकार की कोई चीज डरने की जरूरत ही नहीं थी।
आलोक जी, पीएम ने यह भी कहा कि कांग्रेस को जनता बार बार नकार रही है, ये ये सीरियस है।
2014 के बाद 2014 के बाद बीजेपी कम से कम 30 चुनाव राज्यों में हारी है। 2014 से लेकर 19 तक केवल एक गुजरात में रिपीट हुई गुजरात की सरकार, और वो भी बॉर्डर पर।
उत्तर प्रदेश,
तो नहीं नहीं रिपीट कहां हुई?
यूपी,
सपा की सरकार थी।
अरे अभी सत्रह बाईस,
अरे योगी आदित्यनाथ कहाँ हैं आप?
2017 से 2017 से पहले सपा की सरकार थी, रिपीट नहीं हुई गुजरात की सरकार।
उत्तराखंड बाईस में रिपीट हो चुकी सर इस साल।
मैंने मैंने कहा, क्या कहा? 2017 से 19, कुछ लोग सुनते कम है जानबूझ के।
अच्छा, आप दो साल में आए। नहीं नहीं, ये सुना नहीं था सर,
वापस आते हैं, एक मिनट।
2014 के बाद कहा था आपने।
मैंने मैंने कहा 14 से 19 केवल
ठीक है, ठीक।
अंडरलाइन करने के लिए शुक्रिया।
एक सरकार रिपीट हुई, वो भी बॉर्डर पर। 30 के करीब चुनाव 5 साल में आप हारे। तो क्या ऐसा हो गया कि मोदी जी ने बस जो आ गए वो मोदी जी ने सब कुछ कर दिया? अब बात आती है रोजगार की, जैसा कि एक छोटी बच्ची ने पूछा, माननीय राहुल गांधी जी ने ही तमाम बार रोजगार के ऊपर सवाल उठाए। 2 करोड़ रोजगार देंगे मोदी जी का वायदा बार बार राहुल गांधी जी ने उठाया। तमाम तरह के जो युवाओं से जुड़े हुए प्रश्न हैं उनके ऊपर हमेशा उन्होंने प्रश्न उठाया। दूसरी बात हम पूछना चाह रहे हैं, 9 वर्ष हो गए, अब भी सवाल कांग्रेस से है, इसका मतलब आप लोगों की उम्मीद भी कांग्रेस से ही है। सीबीआई ईडी की बात करते हैं, इनके पास तो वॉशिंग मशीन है, जो बीजेपी ज्वाइन कर ले केस या तो ढीला हो जाएगा या कोई पूछेगा नहीं। ईडी ने 3600 से ज्यादा केस रजिस्टर किए, 0.5% कन्विक्शन रेट आया और उसमें से 99% केस विपक्षी दलों के ऊपर हुए। अभी गुजरात में देखा अठारह अड़तीस टिकट काटे और 300 इनकम टैक्स की रेड की टिकटी में चल पड़ी, सब चुप हो गए।
निन्यानवे प्रतिशत केस विपक्षी दलों के।
ये गुजरात मॉडल है।
हम केवल ये पूछना चाहते हैं कि मोदी साहब, आपको नौ साल हो गए सरकार चलाते, आप अभी भी पंडित नेहरू को कोसकर, कांग्रेस को कोसकर आप वोट बटोरना चाहते हैं। जब चुनाव आता है तो शमशान कब्रिस्तान की बात होती है, अस्सी बीस की बात होती है, रामजादे और दूसरे शब्द की बात होती है। आप अपनी जिम्मेवारी कब समझेंगे? आपको देश की जनता ने 303 सीटें दी, लेकिन ध्यान रखिएगा कि जो दूसरे नंबर पे था जो उनतीसवें नंबर पर है, और 303 वाले को तीन पे आने पे भी टाइम नहीं लगेगा। ये देश की जनता है।
क्या होगा ऐसा अजय आलोक जी?
देखिए, राजनीति में जनता ही क्षमा जलाती है कि किसकी महफिल में क्षमा जली है। तो 2014 से लेके अभी तक क्षमा तो जल रही है, किसकी महफिल में जल रही है हम सब देख रहे हैं, लेकिन नैरेटिव अलग अलग तरीके से अलग अलग से आता है। क्या देश के प्रधानमंत्री जो ऐसे ही आरोप लगा रहे हैं अडानी जी को आगे बढ़ाया, ये आरोप है जिसकी कोई पुष्टि नहीं हुई। लेकिन एक चीज तो हमने देखा कि इसी देश के प्रधानमंत्री का प्लेन गया था एंडरसन को लेने के लिए भोपाल में, यूनियन गैस ट्रेजेडी के बाद, ये तो ऑन रिकॉर्ड है।
प्रधानमंत्री का प्लेन गया था, क्या बोल रहे हैं आप?
इस देश के सरकारी
सरकारी सरकारी।
क्या बोल रहे हैं आप?
प्लेन, सरकारी प्लेन से एंडरसन को भोपाल से भगाया गया था।
जो मर्जी बोल के चले जाते हैं।
एक मिनट, एक मिनट, सरकारी प्लेन था, एंडरसन, एंडरसन को
एंडरसन के वकील कौन थे? अरुण जेटली थे।
ना
उस कंपनी
भगाया गया था भोपाल से,
एंडरसन के वकील नहीं थे।
उस कंपनी के वकील कौन थे?
नहीं नहीं
एंडरसन को भोपाल से भगाया गया
गैस
एंडरसन के वकील नहीं थे।
था, ये प्रूवन बात है।
क्रांति के वकील उन कंपनी के कौन थे?
अब उसमें कोई जवाब नहीं देगा क्योंकि राजीव गांधी चले गए।
अरुण जेटली। जो मर्जी बोल के चले जाइए।
तो ऐसा बात है, जो मर्जी बोल के नहीं, सच्चाई बोल रहा हूं, आप बोलिए सरकारी प्लेन नहीं था तो मैं मान जाऊंगा।
बिहार में अगर शराबबंदी की वजह से कुछ दिक्कत हुई तो वो बहुत बड़ी दिक्कत है, और गुजरात में लट्ठा कांड हो जाए, अस्सी लोग
ये आप शराबबंदी पे आ गए, अच्छा हुआ, अच्छा अच्छा हुआ, अच्छा हुआ शराबबंदी पे।
नहीं नहीं वो आ, मैं
मर जाएं, तो एक आदमी जेल में ना जाए।
अंजना जी, मैं
आज आलोक जी की बात में एक संशोधन कर दूं, भारत सरकार का नहीं मध्य प्रदेश सरकार का प्लेन था जो कि एंडरसन को दिल्ली तक छोड़ के गया था।
यूनियन गैस,
मध्य प्रदेश में अर्जुन सिंह जी चीफ मिनिस्टर थे, कांग्रेस की सरकार थी।
अरे भाई, जिसने भेजा था उसको जेल पहुंचाते ना। टू जी पे भी बड़ा शोर
हाँ वो बताते हैं।
अब नैरेटिव, नैरेटिव की बात करते हैं यहाँ पे।
मचाया था, टू जी में एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का घोटाला हो गया, उसके बाद चुप।
नैरेटिव, एक मिनट,
शांत
कोलगेट में यह हो गया, फिर उसके बाद चुप।
नैरेटिव की बात करते हैं भाई। महागठबंधन की, महागठबंधन की सरकार है बिहार में, शराबबंदी है।
एक जांच बताइए जो मोदी जी ने शुरू की हो और उसका एंड हो गया हो।
एक मिनट आलोक जी, ये तो मानेंगे ना, ये मानेंगे ना, महागठबंधन की सरकार है।
तीन नहीं, मैं मैं आलोक जी, आलोक जी मैं केवल ये पूछ रहा हूं, आलोक जी, आलोक जी एक मिनट,
अरे यार दोनों का नाम आलोक है, आराम से, आराम से। अरे
मैं एक बात,
ये इतने लोग यहां बैठे हैं,
ठीक है, एक सेकंड, आलोक की एक अच्छी सी बहस
तथ्यों के
अंजना जी भी यहां पर।
कीजिए।
आलोक में बात करिए, तथ्यों के
नहीं नहीं, मैं तथ्यों
अजय आलोक को बोल
आलोक में।
के आलोक में बात कर रहा
लेने दीजिए सर,
मैं,
हूं, मैं तथ्य ही पूछ रहा हूं।
इतना गुस्सा ठीक नहीं है सर, बोल लेने
अरे मैं आपसे दूसरी बात पूछ
नहीं नहीं अंजना जी,
दीजिए, बोल लेने।
रहा हूं भाई।
अंजना जी मैं केवल एक तथ्य पूछ रहा हूं।
अंजना जी,
आपको मैं सबसे ज्यादा मौका दे रही हूँ सर,
2014
सर आप इनको बोलने
क्योंकि
के बाद,
दीजिए छोटे,
आपकी हमेशा शिकायत रहती।
2014 के बाद एक जांच बताइए जो मोदी जी की सरकार ने शुरू की हो और वो खत्म हो गई।
इसका मतलब वेंडेटा नहीं था, तो वेंडेटा भी है और जांच पूरी भी नहीं हुई, मतलब दोनों तर्क नहीं चल सकते।
अरे भाई बताइए ना, वेंडेटा नहीं, आप लोगों ने झूठे आरोप लगाए, आप लोगों ने
अब दोनों तर्क नहीं चल सकते।
अंजना जी,
झूठे आरोप लगाए और
ठीक है अजय आलोक जी बात पूरी कीजिए, बात
मैं महागठ, अभी यहाँ के बच्चों ने शराबबंदी पे बहुत सारे सवाल पूछे, शराब
झूठ बोलकर आप सत्ता में आए।
हाँ
से हुई मौतों पे सवाल पूछे। क्या देश को ऐसा नेता चाहिए कि कोई उनसे पूछे कि शराबबंदी में छपरा में लोग मर गए, पचास से लोग, अच्छा कब हुआ, हमको पता नहीं, हम पता करते हैं अभी।
उस पार्टी में तो आप बहुत दिन रहे।
दिन इसलिए तो मैं कह रहा हूं, उस पार्टी में मैं था, क्यों अलग हुआ ये बता रहा हूं। रिलक्टेंट लीडर्स की फौज हो गई है अपोजिशन।
भार चोक सब भार में रहीमन उतरे पार, वे डूबे मझदार में जिनके सर पर भार।
ये लोग रिलक्टेंट हैं, जितने ऑपोजिशन के लीडर हैं रिलक्टेंट हैं, मोदी जी के सामने नैरेटिव ही नहीं दे रहे हैं कि देश को कैसे आगे ले जाना है। मुझे लगता है एक बात बताएं आलोक जी, तरक्की से जलन है या तरक्की की रफ्तार से जलन है?
तरक्की अगर कहीं हो तो दिखाइए ना, हम तो तरक्की देख रहे हैं।
वहां अगर मोदी जी ने कहा कि अरे सत्तर साल में सत्तर एयरपोर्ट, आठ नौ साल में सत्तर एयरपोर्ट, इसका जवाब दीजिए भाई।
मोदी जी मोदी जी युवाओं पर भाषण दे रहे हैं, देहरादून में लाठीचार्ज हो रहा है, यही तरक्की है।
सत्तर साल में सत्तर एयरपोर्ट, नौ साल में सत्तर एयरपोर्ट, और उस पर जवाब नहीं देंगे।
एक दिन में मोदी जी कहते हैं आठ करोड़ लोगों को फायदा हुआ, अगले दिन कहते हैं ग्यारह करोड़ को।
आरोप
मृत्युंजय जी आपका टाइम वो
आज आप
लगाने से नहीं होगा।
ले ले रहे हैं, मेरी गलती नहीं है।
चौदह करोड़ कह जाइए यहां पर खड़े होकर, तरक्की बहुत हो रही है।
इत, इतना तरक्की अजय आलोक जी को दिख रहा
शर्मा जी, शर्मा जी
अरे एक बार तो
अजय
जल्दी से।
तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री ने
अजय आलोक जी को
बिहार को
मुख्यमंत्री बोल दिया,
अजय आलोक जी को अज,
विशेष राज्य का दर्जा भी मिल गया होगा, पटना को सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी मिल गई होगी।
तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री
अजय
अच्छा ठीक है, जवाब जवाब सुनिए।
बना दिया भाई।
अजय आलोक जी को इतना तरक्की दिख रहा है तो ठीक है कि वो भगवाधारी हो गए हैं, ये मान लिया लोगों ने,
हाँ
अरे भगवान आपने पहना हुआ है,
लेकिन भाई हम तो टीका भी लगाए हैं, ये कॉपीराइट थोड़ा है बीजेपी का।
माई रंग दे बसंती चोला।
तो हम तो इतना जानते हैं अंजना जी,
तेजस्वी को मुख्यमंत्री बना दीजिए, बिहार का भला हो जाएगा।
नहीं नहीं, पर वो जो कह रहे हैं कि इतने लोगों की मौत हो गई, अच्छा पता नहीं है, बजट हो गया, अच्छा मैंने तो बजट देखा नहीं, ऐसे थोड़ी चलेगी सरकार, मुख्यमंत्री ऐसे कैसे रह सकते?
क्यों चिंता कर रहे नहीं नहीं। अच्छा ये बताइए, ये बताइए, ये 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 सवाल जो आज खड़े हो रहे हैं, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने अपने ढाई घंटे से ज्यादा के भाषण में पार्लियामेंट में विपक्ष के सवालों का जवाब नहीं दिया और ये कहकर चले गए हम एक अकेला सब पर भारी और 140 करोड़ जनता का कवच है, सुरक्षा कवच। तो क्या जिम्मेवारी खत्म हो जाती है सत्ता की? यही सत्ता की जिम्मेवारी है कि आपको अगर बहुमत मिल गया है तो आप सवालों का जवाब नहीं देंगे। यह कौन सा सवाल है?
बहुमत इनकी दया से मिला है।
आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हम ठीक है, उनको दौरे पर थे, समाधान यात्रा पर थे, उन्होंने कहा हम दिखवाते हैं, इसके बाद कार्रवाई हुई। ये जो सवाल कर रहे हैं तो प्रधानमंत्री जी पर भी लागू होता है, सदन में बोल रहे हैं, पार्लियामेंट में, और किसी भी विपक्षी दलों के नेताओं का जवाब नहीं दिया। यह कौन सा लोकतंत्र और अहंकारी सत्ता का नमूना है अंजना जी?
हम्म आलोक जी,
इसलिए
देखिए मुझे मुझे लगता है मुझे लगता है बिहार के जब
<laughs> आलोक जी,
नहीं, एक, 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 एक दस सेकंड
चुनाव थे,
अच्छा एक बात छूट गई, बोले तिवारी जी, आप बिहार के हैं तो हाँ।
देखिए, ये सुधांशु जी, सुधांशु जी तो विद्वान आदमी, सुधांशु जी विद्वान आदमी है, अभी बोल रहे थे समोसे में आलू वाली बात,
तरफदारी कर रही है अंजना जी।
हाँ,
तो इनको तो कम से कम ये याद रखना चाहिए, जिन लोगों ने हर हर मोदी घर घर मोदी करवा दिया, हम लोग तो हर हर महादेव का करते हैं पूजा तो भगवान शिव का, लेकिन हर हर मोदी घर घर मोदी इन नौजवानों से बुलवा दिया, लेकिन इन नौजवानों का भविष्य बर्बाद कर दिया।
अरे वो करते तो महादेव पार करवा देते। अच्छा, हर हर महादेव है तो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के साथ हैं, केदारनाथ के साथ हैं, महाकाल के साथ हैं, तो उसके खिलाफ क्यों हैं?
और ये आप भाई पूरा काशी विश्वनाथ हम आपसे ज्यादा जाते हैं, हम आपसे ज्यादा जाते हैं। आप हिंदुओं को डराइए मत वोट के लिए, ये सब बंद कीजिए आप। जय श्री राम और हर हर महादेव।
तो जनता डर के वोट दे रही है इनको, जनता
लीजिए, अभी हर हर महादेव करें तो
नहीं, ये डराते
इनको डर के
बंद करिए जय श्री राम हर हर
ये डराते हैं हिंदुओं को, हम लोग तो नहीं, जनता क्यों डरेगी?
तो, तो जनता डर जाती है।
इसलिए जनता समझ गई है, जनता इनके सारे राजनीतिक के खतरनाक डिजाइन को समझ गई, इसलिए आज जितने सहयोगी थे सब एक एक कर छोड़कर चले गए। अब जनता भी छोड़कर 2024 में चली जाएगी।
अच्छा, रामचरित मानस के बहाने जो ये शिक्षा मंत्री बिहार के और स्वामी प्रसाद मौर्य यूपी में जातिवाद को लेकर नई खाई पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर आपकी क्या राय है? क्या आप मानते हैं?
अंजना जी
एक सेकंड, सवाल तो सुनिए सर, इतना बेचैन मत होइए।
बोलिए ना।
क्या रामचरित मानस से वो श्लोक हटाने की मांग आरजेडी की ऑफिशियल मांग है?
देखिए
वरना आप एक मंत्री को, और वो शिक्षा मंत्री हैं साहब, वो कोई ऐसे वैसे नेता नहीं है।
दे, देखिए अंजना जी, इतने लोग बैठे हैं, देश की जनता भी देख रही है।
हाँ,
हम तो उन लोगों में हैं जो कहते हैं सिया राम मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम जोर जुगतानी।
सब करिए, बस प्रणाम करिए, बस जाओ, सवाल का जवाब मत दीजिए।
लेकिन आप नहीं नहीं, हम तो ये कह रहे,
मगर सुनिए, उन शिक्षा मंत्री को प्रणाम कर दीजिए, उन
जब रामचरित नहीं नहीं,
बतावा
शिक्षा मंत्री को
भगवान
प्रभु।
प्रणाम कर दीजिए।
भगवान राम पर, रामचरित मानस पर कहीं कोई सवाल किसी ने खड़े नहीं किए हैं।
हाँ, क्या श्लोक पर
भगवान राम सबके हैं, रोम रोम में है, कन कन में है। भगवान राम किसी का कॉपीराइट नहीं हो सकते।
सवाल का जवाब?
रामचरित सवाल का जवाब हम दे रहे हैं।
हाँ,
जिस रामचरित मानस को लेकर, जिस पंक्ति को लेकर सवाल खड़े किए गए, वो सवाल का जवाब कोई भी कहां दे पा रहे हैं?
हम्म हम्म। और फिर मैं पूछ रही हूं, आपका क्या स्टैंड है?
हम कर, हम तो कर स्टैंड तो हमारा, हम तो सभी धर्म ग्रंथों का सम्मान करते, सभी धर्मों का सम्मान करते, रामचरितमानस का पाठ हम रोज करते, इसलिए हम, इसलिए हम
ठीक है, बिल्कुल, हाँ, सब कुछ मिलेगा दोस्तों, लेकिन सवाल का जवाब नहीं मिलेगा।
नहीं, सवाल का जवाब, सवाल का जवाब, सवाल का जवाब, सवाल का जवाब जिस पंक्ति को लेकर है, उस पंक्ति पर सवाल का जवाब सबको मिल चुका है।
इंतजार कीजिए, आज हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक जवाब नहीं मिलेगा। हाँ,
और आज भी सवाल, आज भी सवाल, आज भी सवाल वही खड़ा है, इसलिए उस पंक्ति को लेकर के है।
फिर पता चला आपको? सर वापस आ रही हूं, क्योंकि देखिए इस विषय को जितने भी हल्के में लिया जाए, विषय बहुत
उस पंक्ति में जवाब दे दूं।
कोई हल्के में नहीं ले सकता है।
गंभीर है, गंभीर विषय।
कोई हल, वो राम जो सबरी के जूठे बैर खाते हैं, वो राम जो निषाद राजा का सहारा लेते हैं, वो राम जिन्होंने धोबी के कहने पर, एक दलित के कहने पर अपनी पत्नी को छोड़ दिया।
आपके शिक्षा मंत्री फिर क्यों ये खाई पैदा कर रहे हैं? ये सब तो हम लोग को पता है, मैं तो कुछ और पूछ रही हूं आपसे।
तो आप पूछ रहे हैं उसी पर आकर के, आप चाहते हैं कि हम भगवान राम के और रामचरितमानस के खिलाफ बोले?
आ? हम क्यों, हम क्यों चाहेंगे?
आप तो ये सवाल पूछना चाह रहे हैं। हम जिस पंक्ति के बारे में सवाल खड़े हुए उसका जवाब हमने दे दिया।
आप, हम तो ये शिक्षा मंत्री क्यों ऐसा कह रहे हैं? आपके शिक्षा मंत्री
इनके प्रदेश अध्यक्ष भी जगता बाबू,
माननीय शिक्षा, शिक्षा मंत्री कौन? शिक्षा मंत्री जी ने जो सवाल खड़े किए,
अब इस बार जवाब देंगे मृत्युंजय जी, आप लोग हंसिए मत।
नहीं, सवा, सवाल सवाल जो माननीय शिक्षा मंत्री जी ने खड़े किए
मृत्युंजय जी प्लीज सर जी,
अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे।
वो सवाल गंभीर हैं।
हाँ
हाँ
और उस पंक्ति पर, उस पंक्ति पर, उस पंक्ति पर आज पूरा देश ये कह रहा है कि ये जो पंक्ति है इसमें लोगों को कहीं ना कहीं आपत्ति है।
मैं भी यही कह रही हूं सर।
उस पंक्ति पर फिर पूरे रामचरितमानस को आप मत घसीटिए।
आरजेडी क्या कह रही है? आरजेडी क्या कह रही है सर उस पर?
तो कह जो सवाल हमारे शिक्षा मंत्री, जो हमारे शिक्षा मंत्री जी ने कहा, हम पूछना चाहते हैं लोगों से और धर्म के ठेकेदारों से कि वो क्या उस पंक्ति पर सहमत हैं?
आप भी मानते हैं कि वो लाइनें हटाई जानी चाहिए? हाँ,
देखिए मैं आपको बताता हूं ये लोग किस ढंग की बात करते हैं। ये बताइए, कह देते हैं एससी एसटी ओबीसी, ये बताइए ओबीसी शब्द 1960 से पहले था? चुनौती से कहता हूं, काका कालेलकर आयोग से पहले ओबीसी शब्द कहीं हो तो बताइए, और शेड्यूल कास्ट वर्ड 1937 से पहले कहीं हो तो बताइए। सब ले जाके रामचरितमानस पर थोप दिया जाके अपने मन से। और सबसे प्रामाणिक बात, तुलसी बाबा में आपके मंत्री जी को भरोसा नहीं है, अंबेडकर बाबा में तो भरोसा है।
सब पर
डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी किताब who are Shudras के चैप्टर नंबर वन में पैराग्राफ नंबर तीन में लिखा है कि आज के समाज के एससी एसटी का किसी प्रकार का कोई कनेक्शन वैदिक एज शूद्रास से नहीं है।
तो उसी को तो मानिए प्रभु, हम तो यही कह रहे हैं कि संविधान को मानिए, सबसे बड़ा ग्रंथ संविधान है, उसको मानिए।
अब बताइए, वो भी मानने को तैयार नहीं है, मगर जबरदस्ती उसको। और सुनिए, आज सुनिए कितनी मजेदार बात, अरे सुनिए तो, अरे भाई, अरे भाई सुनिए तो, अरे भाई सुनिए तो, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
आप अगर ये बोल रहे हैं तो सुनेंगे
अच्छा पूरा कर लें
एक मिनट, अरे भाई पूरी बात, अब
कैसे?
तिवारी
हम तो कह ही रहे हैं।
सुनिए, सुनिए तिवारी जी सुनिए, लालू यादव जी और अखिलेश यादव जी दोनों अपने को भगवान कृष्ण का वंशज मानते हैं, मानते हैं ना, और कहते हैं जी हम तो शूद्र हो गए।
जी पूरा कर लें।
तो गजब की ये वो है कि जैसे एडजस्ट करके करना हो। अब आप बताइए, मैंने एक वो देखा जो पोस्टर लिखा था, वो फलाने सिंह पटेल, शूद्र फलाने सिंह पटेल, और नीचे लिखा था कुर्मी क्षत्रिय महासभा। ये भाई क्षत्रिय और शूद्र दोनों एक में एडजस्ट कर लिया आपने। वास्तविकता में क्या इस भारत में दो ही प्रकार के लोग हैं, एक जो हिंदू समाज को एकजुट देखना चाहते हैं, और दो वो जो इसमें लड़ाई करवाना चाहते हैं।
अरे इसी की तो लड़ाई है, इसी की लड़ाई है। आप नहीं चाहते उनको जो सबसे अंतिम पंक्ति में बैठे
और मैं यह भी पूछना चाहता हूं, लड़ाई का हश्र क्या होता है?
तिवारी जी,
लोग हैं वो आगे आए।
सुनिए एक मिनट सर, पूरी बात, पूरी बात कर लूं सर।
तिवारी जी,
जो कहते हैं पचहत्तर परसेंट समाज वो था, मैं मानता हूं तो पूरे भारत में था ना, तो पचहत्तर साल पहले पाकिस्तान बांग्लादेश में भी तो पचहत्तर परसेंट थे, कहां चले गए?
अरे रामचरितमानस पाकिस्तान में नहीं पढ़ा जाता, आप कहां चले गए पाकिस्तान?
जमीन खा गया, आसमान निकल गया। तो यह बताना चाहिए, इसीलिए मैं कह रहा हूं उस षड्यंत्र को समझिए। इसीलिए दो ही प्रकार के लोग हैं।
इस षड्यंत्र, आपके षड्यंत्र को जनता समझ रही है, ये भूल मत कीजिए,
जब अरे सुनिए
तिवारी जी, तिवारी जी वो पूरा करें फिर आलोक जी बोलेंगे।
आपके षड्यंत्र को जनता समझ चुकी है।
एक सेकंड सर प्लीज।
तिवारी जी, मैं सिर्फ ये कहूंगा, आपने बहुत कहा रामचरितमानस आप पढ़ते हैं, तो जब राम काज करने के लिए हनुमान जा रहे थे, अब एक छोटी सी बात आपसे कह देता हूं कैसा भ्रम फैलाया जाता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। यह कहा जाता है हनुमान जी तो वनवासी क्षेत्र में, गिरिवासी क्षेत्र में रहते थे ना, समाज के सबसे दूरस्थ इलाकों में। और ये क्या कहा गया है हनुमान चालीसा में, हाथ वज्र और गदा विराजे और कांधे मुझ जनेऊ साजे।
ध्वज,
जनेऊ वो भी पहनते थे, और आज आके ऐसा कह दिया जैसे जनेऊ सिर्फ प्रकाश पहनता था। कितना बड़ा झूठ है। मतलब जो लिखा हुआ है समाज के सब वर्गों को समान रूप से रहता था, उसी रामचरितमानस में लिखा हुआ है कि जात पात कुल धर्म बड़ाई, धन बल परिजन गुण चतुराई, इन दस चीजों से मैं नहीं मिलता, और मैं मिलता हूं केवल भक्ति से। और उन्होंने कहा भगतहीन नर मोहे ऐसे, जल बिन बारिद लागे जैसे। मतलब अगर ये सारी चीजें हो, फिर कह रहा हूं जात पात कुल धर्म बड़ाई, धन बल परिजन गुण चतुराई, अगर इसके अलावा भक्ति नहीं है तो ऐसे जैसे पानी में पानी ना हो और बादल ऊपर से दिख रहा है।
ठीक है आलोक जी।
बीजेपी के प्रवक्ता महोदय ने बहुत अच्छा सब समझाया। मैं छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं।
डॉक्टर अंबेडकर सहमत है कि नहीं, ये जरूर बोलिएगा।
अरे भाई मैं छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं आपसे, ये हनुमान जी दलित थे क्या?
हाँ, बहुत अच्छा सवाल। अब जवाब दूं ईमानदारी से, अब जवाब दे दूं।
मतलब भगवान की भी जातियां ढूंढते हैं बीजेपी वाले और कहते हैं बहुत अच्छा सवाल, अब जवाब दूं।
देखिए, सुनिए सुनिए सुनिए, अब जवाब दूं। आप सुनिए, आपने सवाल पूछा, मैं जवाब देता हूं।
1960 से पहले ओबीसी शब्द नहीं था।
देखिए, अरे भाई सुनिए तो, अरे अरे सुनिए, बहुत अच्छा इन्होंने प्रश्न किया।
एक मिनट रुकिए ना भाई, आप ही बोलते रहेंगे क्या? सुनिए जरा, सुनिए ना जरा, 1960 से पहले, एक मिनट सुनिए पंडित जी, सुनिए ना जरा, उन, अरे सुनिए भाई जरा, मैं बता रहा हूं आपको, आप लोगों का जो काम है भगवान की जातियां ढूंढिए।
आप सुनिए सुनिए सुनिए, अरे भाई अब मैं पूरी, अरे आपने सवाल पूछा, मैं जवाब दे रहा हूं। अरे भाई आपने, अब सुनिए, अच्छा चलिए बोल दीजिए।
2016 में कहा सीता मैया के बारे में हमें कुछ नहीं पता, सब खामोश। बीजेपी के ही नेताओं ने कहा संसद में। 2022 में कहा राम सेतु का हमें नहीं पता है, लेकिन बाकी सब जो है वो हिंदू विरोधी हैं, ये हिंदू के पक्षधर हैं। सच्चाई है कि नहीं है? दो उन्नीस सौ साठ से पहले ओबीसी शब्द नहीं था, इसलिए अडानी की जांच नहीं होनी चाहिए। होनी चाहिए क्या?
इसका अडानी जांच से क्या कनेक्शन था?
अरे भाई आप, मैं वही कह रहा हूं ना, देश को आप, देश को आप इसी तरह से गुमराह करते हैं।
अरे भाई जबरदस्ती मतलब उसमें ले रहा है, मतलब कोई है, मतलब कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा।
जाति और धर्म की बात करते रहिए, मूल मुद्दे को भूल जाइए। हम पूछ रहे हैं, नहीं नहीं, मुझे केवल एक सवाल, एक सवाल और पूछ रहा हूं, एक सवाल और पूछ रहा हूं, अडानी पाक साफ है?
अब मैं जवाब दे दूं? अरे भाई सवाल पूछ के आप जवाब ही नहीं देने दे रहे हैं। इतना बढ़िया आपने सवाल पूछा, आपने जवाब।
बीजेपी अडानी को पाक साफ मानती है, हां या ना?
अरे भाई अभी आप हनुमान जी पे थे, अभी अडानी कहां पहुंच गए?
अरे भाई आप 10 दिन से आप लोग उसकी पैरवी कर रहे हैं, संसद से लेकर यहां आज तक के स्टूडियो में, आप क्या मानते हैं अडानी पाक साफ है, हां या ना में जवाब दीजिए।
आ लीजिए,
चलिए
ये हिंडनबर्ग का है, किसने कहा है गड़बड़ है?
अरे भाई हिंडनबर्ग को छोड़िए ना, हिंडनबर्ग, मैं कह रहा हूं हिंडनबर्ग सेबी के, सेबी के, मैं बताता हूं ना, मैं उत्तर देता हूं, मैं उत्तर देता हूं, मैं उत्तर देता हूं, मैं उत्तर देता हूं।
हम तो कह रहे हैं एलआईसी सेबी एसबीआई जो कह रहा है उसको नहीं मानते, ये हिंडनबर्ग को मानते हैं, ये बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को मानते हैं, अल जजीरा को मानते हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स को मानते हैं, वॉशिंगटन पोस्ट को मानते हैं।
सेबी के 20,000 से ज्यादा केस चल रहे हैं, अगर वही सत्य है तो कोर्ट में केस क्यों चल रहे हैं? एलआईसी के 15 लाख से ज्यादा केसेस चल रहे हैं कोर्ट के अंदर।
ओ
चलिए, आखिरी जवाब सुधांशु जी पूरा का।
अगर एलआईसी, एक मिनट, एलआईसी और
एक
और सच
एसबीआई
अब हो गया, एक
कैसे आएगा
सत्य अगर है,
मिनट
अडानी
अगर सत्य
एक मिनट, मैं
मामले का?
वही बोलते हैं तो कोर्ट में केस क्यों चल रहे हैं?
इन्होंने बहुत अच्छा सवाल पूछा, मैं उसका उत्तर देने का लोभ संवरण
अडानी मामले का सच कैसे सामने
अडानी अगर पाक
नहीं करना चाहता।
आएगा?
साफ है तो हां या ना में बोल के जाइए आज।
देखिए देखिए, मैं उसका उत्तर नहीं नहीं
अडानी पर आज बोल कर
नहीं नहीं बोलिए ना, अडानी पाक साफ है हां या ना?
सुनिए, पहले उत्तर। अच्छा वो हनुमान जी वाला क्वेश्चन से हमें बरी करते हैं,
आलोक जी अब
अरे भाई हां या ना?
बोलिए, हनुमान जी वाले क्वेश्चन से बरी करते हैं।
जवाब सुनिए सर, जवाब सुनिए,
नहीं देंगे ना उत्तर।
आप सुनिए,
दोनों का जवाब जल्दी से
अडानी की पैरवी
दोनों
सर, लास्ट
करेंगे,
जल्दी से दे रहे हैं।
आखिरी मिनट है।
पूरी सरकार अडानी की पैरवी
देखिए बिल्कुल, अरे हे, अरे
अरे सर
करेगी।
इतना आवश्यकता नहीं है, जवाब दीजिए सर।
प्रश्न पूछेगा तो जवाब भी तो सुनिएगा।
अडानी पाक साफ है हां या ना?
अब देखिए इन्होंने कहा, अरे भाई दोनों का जवाब देता हूं, दोनों का जवाब दे रहा हूं, कहा आप व्याकुल व्याकुल भारत हो रहे हैं। मैं देखिए, मैं ये कह रहा हूं, इन्होंने जो कहा हनुमान जी के बारे में, देखिए महात्मा गांधी ने शेड्यूल कास्ट के लिए हरिजन शब्द प्रयोग किया था, हरिजन नाम से वो अपना अखबार भी निकालते थे। 1990 के बाद यह शब्द प्रयोग होना पंचानवे के बाद बंद हुआ, उससे पहले बाकायदा ऑफिशियल गजट नोटिफिकेशन था हरिजन कल्याण विभाग, ठीक है। 500 साल बाद जैसे अब अंग्रेजी पढ़ के अर्थ निकालते हैं, अब अवधी भाषा का अर्थ निकालेंगे तो जब सीता माता के पास हनुमान जी जाते हैं और मुद्रिका डालते हैं और जब सीता जी को विश्वास हो जाता है कि ये हमारे प्रभु के द्वारा भेजे गए हैं, तो वहां पे पंक्ति है कि वो हनु, हनुमान जी के लिए क्या कहती है, हरिजन जानी प्रीति अति गाढ़ी, सजल नयन पुलकावली बाढ़ी। ठीक है, उनको लगा ये हरि का जन है, इसलिए उनके मन में आधा स्नेह पैदा हुआ, आंखों से आंसू आ गए। ये 500 साल बाद वही लिखा दिखा के कहेंगे कि वो शेड्यूल कास्ट थे।
नहीं, तुलसीदास जी ने, एक मिनट,
इस ढंग के वाहियात तर्क ये लोग देंगे,
ठीक
एक मिनट,
इसलिए मैं
है, अडानी का सच
तुलसीदास जी,
कहने की बात कर रहा हूं।
कैसे आएगा? जो बाजार में नुकसान हुआ वो कैसे
तुलसीदास, नहीं नहीं, तुलसीदास जी ने पंक्ति
अब अब सुनिए,
खत्म होगा,
लिख दी है इसलिए हनुमान
अब अडानी पे
उसका सच किसकी
दलित
अरे भाई अब
जिम्मेदारी है?
गजब है भाई।
भागिए नहीं भाई, अब अडानी पे आता हूं।
ठीक है, जल्दी से।
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, जिसको भारत की एलआईसी पे, भारत की सेबी पे, भारत की एसबीआई पे, भारत के रेगुलेटर पे भरोसा नहीं है, उसको एक ऐसे जिसके ऊपर मुकदमा चल रहा है विदेश में उसके ऊपर भरोसा है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? क्योंकि वो लोग हैं जिनको भारत के, भारत के किसी, जिनको ईवीएम पे भरोसा नहीं था, जिनको इलेक्शन कमीशन में भरोसा नहीं था, जिनको आर्मी पे भरोसा नहीं था, जिनको एयरपोर्ट पे भरोसा नहीं था, जिनको भारत के विदेश मंत्रालय में भरोसा नहीं।
अरे भाई आप सरकार में आप बताइए ना, अडानी पाक साफ है तो कहिए ना अडानी पाक साफ है। नहीं नहीं, अगर आपको अडानी इतना प्रेमी लगता है, याराना इतना गहरा है, तो कहिए कि भाई अडानी, अडानी जो है पाक साफ है।
ये लड़ाई अभी तो चल ही रही है, लेकिन आने वाले वक्त में और भी गंभीर और गहराएगी। आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। देश दुनिया के बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए।